हेलो दोस्तों, था जिसका इंतजार वो शाहकार आ गया। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को रिवाइव करने में इस साल की दो फिल्मों का बहुत बड़ा रोल होगा, जिनमें the legend of Maula Jatt, जबकि दूसरी फिल्म जो गुज़िश्ता रोज रिलीज हुई Zarrar.
They say if you want peace, prepare for war.
वो हर रोज अफगानिस्तान बात करता है और वो किसी पैकेज की बात करता है।
हर फिरके के मुसलमान आपस में लड़ लड़ कर कत्ल ना हो जाएं, उस बात का हमें क्या फायदा?
Mafi Rajput,
I'm coming for you.
Film sir Shaan Shahid की अब तक की सबसे बड़ी हाई बजट, हाई रेजोल्यूशन और बेहतरीन साइनेमेटोग्राफिक फिल्म Zarrar रिलीज हो चुकी है, जिसका इंतजार पूरी दुनिया को था। जैसा कि आपको मालूम है कि shaan shahid एक बेहतरीन मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी, जिसे पाकिस्तान का मुफाद सबसे पहले अजीज होता है। इस फिल्म में आपको shaan shahid के माइंडसेट के मुताबिक स्टोरी देखने को मिलेगी, जिसमें पाकिस्तान की टॉप एजेंसी ISI की परफॉर्मेंस को ज़ेरे मौजू बनाया गया और पाकिस्तान के दुश्मनों को इस फिल्म के जरिए बेहतरीन मैसेज भी पास किया गया। बहुत ही उम्दा फिल्म, जिसके graphics, camera results, action, fight सब कुछ A1। पिछले महीने film the legend of Maula Jatt ने पूरी दुनिया में धूम मचा दी, जिसने अब तक 200 करोड़ रुपए का बिजनेस कर लिया है, जो कि अब तक की पाकिस्तान की सबसे ज्यादा बिजनेस करने वाली फिल्म बन चुकी है। The legend of Maula Jatt को अक्सबंद करने के लिए उसकी प्रमोशन और फनकारों के मुआवजे समेत सब कुछ मिलाकर उस फिल्म की लागत 70 करोड़ रुपए आई थी और इस फिल्म को बनाने वालों ने 70 करोड़ लगाकर इस फिल्म से अब तक 200 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। 200 करोड़ रुपए का बिजनेस, वो भी पाकिस्तानी फिल्म का, यकीन करना मुश्किल है। लेकिन जब आप ये फिल्म देख लेंगे तो शायद आप ये कहने पर मजबूर हो जाए कि इस फिल्म को 500 करोड़ रुपए का बिजनेस करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के हिस्ट्री में the legend of Maula Jatt अब तक की सबसे हाई बजट फिल्म है।
ਜਾਕੇ ਨੂਰੀ ਨੂੰ ਕੈਦਖਾਨੇ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਲਿਆ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਬੇਲੇ 'ਚ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ, ਇੱਕ ਜਾਗੀਰ 'ਚ ਦੋ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ। ਉਹ ਕੋਈ ਆਮ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਸਰਦਾਰ ਜੱਟ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮੌਲਾ ਜੱਟ।
बेहतरीन फिल्म मेकिंग की गई। The legend of Maula Jatt आज भी सिनेमा घरों की जीनत बनी हुई है। लेकिन अब हम बात कर रहे हैं फिल्म Zarrar की। फिल्म Zarrar भी the legend of Maula Jatt से कम नहीं। दोनों की स्टोरी, एक्शन और स्टाइल, इन तमाम चीजों में जमीन और आसमान का फर्क है। लेकिन इन दोनों में एक बात कॉमन है कि पाकिस्तान की ये दोनों फिल्में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को मीट करती हैं। इन दोनों फिल्मों को किसी भी हॉलीवुड या बॉलीवुड फिल्म से कंपेयर किया जा सकता है।
Pakistan is a threat, and we have the right to finish what we can't control.
एक टीम को तैयार रखा गया है कि वो निकाल ले या खराब कर दे पाकिस्तान के एटमी असासों को।
Nuclear material could fall into the wrong hands. The U.S. should have confidence.
बल्कि अगर आप इंडियन से पूछें तो वो आपको बताएंगे कि पाकिस्तान की ये दो फिल्में किसी भी इंडियन फिल्म से बेहतर हैं। इन दोनों फिल्मों ने पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के मुकाबले में ला खड़ा किया। बल्कि इंडियन फिल्म मेकर भी हैरान हैं कि पाकिस्तान में इस कदर टैलेंट मौजूद है। पाकिस्तानी प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, फनकार सबके सब एक से बढ़कर एक हैं। इंडियंस की जानिब से आप सोशल मीडिया पर फिल्म Zarrar के मुतालिक रिव्यू सर्च कर सकते हैं। Zarrar ने पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को अगले लेवल तक ले जाना है। shaan shahid जो किसी दौर में क्लाशनकोफ और गंडासे से पहचाने जाते थे, मगर आज के बाद shaan shahid को Zarrar की निस्बत लोग याद किया करेंगे। shaan shahid पाकिस्तान के वाहिद हॉलीवुड लेवल के फिल्मी हीरो हैं जिनका मुकाबला किसी भी हॉलीवुड या बॉलीवुड फिल्मी हीरो से किया जा सकता है। हमारी फिल्म इंडस्ट्री हमारे मुल्क और हमारी आबादी कम होने की वजह से यहाँ प्रमोशन कम होती है। या अगर आप सोशल मीडिया पर फनकारों के फॉलोअर्स को देखते हैं तो आप कह सकते हैं कि इंडियन फनकार पाकिस्तान से बहुत आगे हैं। जैसा कि शाहरुख खान के सोशल मीडिया पर करोड़ों की तादाद में फॉलोअर्स हैं, जबकि पाकिस्तानी फिल्मी हीरो shaan shahid के लाखों में है। उसकी वजह यह है कि शाहरुख खान जिस मुल्क में रहता है वहां की आबादी 1 अरब 30 करोड़ है, जबकि पाकिस्तान की सिर्फ 22 करोड़। वहां की film industry Pakistani film industry से 100 गुना ज्यादा बड़ी है। वहां फिल्म इंडस्ट्री बाकायदा एक प्रोफेशन है, हुकूमत भी सपोर्ट करती है। हर साल हजारों की तादाद में मुख्तलिफ जुबानों में फिल्में रिलीज होती हैं। वहां ज्यादा सरमाया है। हर साल हजारों की तादाद में वहां मुख्तलिफ जुबानों में फिल्में रिलीज होती हैं। वहां ज्यादा सरमाया है और ज्यादा आमदन भी। इसी वजह से वहां के फनकार पाकिस्तानी फनकारों के मुकाबले में ज्यादा मशहूर और कामयाब हैं। लेकिन अगर ईमानदारी से बात की जाए तो मुझे ये लेकिन अगर ईमानदारी से अदाकारी के मुतलिक बात की जाए तो मुझे ये कहने में कोई आड़ नहीं कि shaan shahid किसी भी बॉलीवुड फनकार से बेहतर फिल्मी हीरो हैं। shaan shahid को अब तक जितने भी करेक्टर दिए गए उन्होंने हर किरदार को बहुत उम्दा तरीके से निभाया। फिल्म Zarrar में shaan shahid की अदाकारी, एक्शन और फाइट को देखकर यह कहने में कोई आड़ नहीं कि shaan shahid को अगर इस किस्म का फिल्मी माहौल दिया जाए तो वो किसी भी हॉलीवुड या बॉलीवुड फिल्मी फनकार का ना सिर्फ मुकाबला कर सकते हैं बल्कि उनको पिछाड़ भी सकते हैं। इस बात का एतराफ खुद भारतीय भी करते हैं कि पाकिस्तान में बहुत टैलेंट मौजूद है। फिल्म Zarrar की डायरेक्शन shaan shahid ने खुद दी, जबकि स्टोरी भी खुद ही लिखी। shaan shahid के वालिद रियाज शाहिद, जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं, जो पाकिस्तान के बेहतरीन डायरेक्टर्स में से एक थे। shaan shahid उन्हीं का बेटा है। shaan shahid के वालिद फिल्म डायरेक्टर और वालदा फिल्म एक्ट्रेस थी, जिनका नाम था नीलो बेगम, जो पाकिस्तान के सफ़े अव्वल की फिल्मी हीरोइन थी। फिल्म Zarrar के प्रोड्यूसर शान के भाई एजाज शाहिद और adnan भट्ट हैं। लेजेंड अदाकार नदीम बेग साहब भी इस फिल्म का हिस्सा हैं। हरफन मौला फनकार नैयर एजाज साहब भी, बेहतरीन फिल्मी विलन शफकत चीमा साहब भी इस फिल्म में नजर आएंगे और मरहूम रशीद नाज साहब भी इस फिल्म का हिस्सा हैं।
Rashid नाज जो इसी साल कुछ माह पहले इस दुनिया से रुखसत हो गए, इस फिल्म की रिलीजिंग से पहले ही वो वफात पा गए। ARY film इसके डिस्ट्रीब्यूटर हैं और 25 नवंबर 2022 को यह फिल्म सिनेमा घरों की जीनत बन चुकी है। इस फिल्म में इंग्लिश और urdu जुबानों का इस्तेमाल किया गया है। 148 मिनट की फिल्म जिसे देखना हम सब पर लाजिम है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को सपोर्ट करने के लिए इस फिल्म को देखने लाजमी जाना चाहिए। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को पूरी दुनिया के सामने पेश करने में बहुत बड़ी और अच्छी कोशिश है, जिस पर अब तक करोड़ों रुपए खर्च हो चुके हैं और इस फिल्म को बनाने वालों ने करोड़ों रुपए हमारी खातिर ही लगाए हैं ताकि हम ये कह सकें कि पाकिस्तान में भी इंटरनेशनल म्यार की फिल्में बन सकती हैं। इस फिल्म को यूरोप, अमेरिका, कनाडा समेत रिलीज किया जा चुका है। इंडिया में इस फिल्म की रिलीजिंग नहीं हुई, हालांकि उनको इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार है। इंडियन सरकार को चाहिए कि अपना दिल बड़ा करें और अपने सिनेमा घरों में पाकिस्तानी फिल्मों को मौका दें। सियासत, नफरत, दुश्मनी, ये तमाम चीजें चलती रहती हैं। फिल्म इंडस्ट्री दोनों मुल्कों की अवाम को करीब लाती है। इंडियन फिल्में पाकिस्तान में, जबकि पाकिस्तानी फिल्में इंडिया में रिलीज होनी चाहिए। दोस्तों, आज ही सिनेमा घर जाकर इस फिल्म को लाजमी देखें। मैं खुद आज शाम 7 बजे इस फिल्म को देखने जा रहा हूं। मैं खुद भी बहुत एक्साइटेड हूं, क्योंकि मैं जानता हूं कि जिस फिल्म में shaan shahid हो वो फिल्म देखने में मजा ना दे, ऐसा नहीं हो सकता। shaan shahid पाकिस्तान की शान और आन है। मिलते हैं इस फिल्म को देखने के बाद। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।
I will fight every war that comes my way.